यू तो पूरा ब्रह्मान्धी एक अबूज पहली है लेकिन पिछले कुछ समय से दुनिया भर के खगोल शास्त्री एक अजीब सी दुवधा में फसे हुए है इसकी वज़ा है एक अनोखा खगोली पिंड ये पिंड काफी रहसिम है इससे जुड़ी बातें किसी दूसरे पत तारे से इसको बिल्कुल अलग बनाती है इसी अनोखेपन के कारड़ खगोल शास्त्रियों ने इसे एलियन मेगा स्ट्रक्चर का नाम दिया है कुछी दिनों के अंदर इस पिंड की करीब 22 फीसद रोशनी घट गई है महज थोड़े से ही समय में इसकी रोशनी 22 प्रतिशत कम हो जाने से खगोल शास्त्री हैरान है इस तारे की चमक समय समय पर घटी बढ़ती रहती है ये तारा धरती से लगभग 1500 प्रकाश वर्ष की दूरी पर मौजूद है खगोल शास्त्रियों को लगता है कि शायत उन्होंने एलियन सब्यता के संकेत पा लिये हैं और ये जोस्तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा तो चलिए शुरू करते हैं इस खगोली पिंड का नाम के आईसी 8462852 है इस तारे को अब टेबी के तारे के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि ये टेबे था बोया जियन के नाम प कीवल नियमित तोर पर कम होती जाती है बलकि कुछ समय बाद इसकी स्वाबाविक चमक फिर से वापस भी आ जाती है इस तरह का स्वाबाव किसी अन्य तारे में नहीं देखा गया है वैग्यानिक इस तारे की इस अजीबो गरीब आदत को समझने की कोशिश कर रहे हैं को दूर के तारों की चमक में आ रहे अंतर पर नज़र रखता है वैग्यानिक समझ नहीं पा रहे हैं किस तारे की प्रक्रिया बाकी तारों से इतनी अलग कैसे है तारे की रोशनी अगली बार कब धीमी होगी इसका अंदाजा लगाना भी संभव नहीं है कई खगोल शास्त है और इसकी रोशनी मंद हो जाने का नियम क्या है रोशनी मंद हो जाने के बाद तारे पर क्या होता है ये भी नहीं समझा जा सका है कुछ वैग्यानिकों का कहना है कि इस तारे के सामने से जब धुंके तू गजरते होंगे तो इसकी रोशनी मंद दिखती होगी वहीं कि इस्तों की बीच में आ जाने के कारण ये तारा ठीक से नहीं दिख पा रहा है येल यूनिवसिटी की एक खगोल वैग्यानिक टबेथा बोया जियाउन का कहना है कि हमने अभी तक ऐसा अनोखा तारा नहीं देखा था पहले हमने सोचा कि डेटा में कुछ गड़वडी है ल अब्जर्वेशन के दोरान तारे की चमक में 22 प्रतिशत की कमी देखी गई इस अजीवो गरीब प्रकाशी पैटरन की वज़े से रिसर्चरों ने इस तारे को अनोखी तारे की स्ट्रेडी में रखा कैपलर स्पेस टेलिस्कोब ने करीब एक लाग पचास हजार तारों पर प्रकाश में आने वाली कमी को मैसूस कर लेता है अगर किसी तारे की रोशनी में कमी आती है तो उसके कई कारण हो सकते हैं जिन में से सबसे प्रमुख है उस तारे के पास एक या एक से अधिक ग्रहों की उपस्ति जिनका परिक्रमापत प्रत्वी और उस तारे के जब कोई ग्रह अपने तारे के सामने से गुजरता है तो वो उस तारे के प्रकाश को हलका कम कर देता है लेकिन ये तारा अब तक खोजे गई सब तारों से एक दम अलग है क्योंकि हर ग्रह के अपने तारे की परिक्रमाकाल निश्यत होता है जिससे उन तारों के प्रकाश म कमी आती देखी गई है लेकिन उसका अंतराल नियमित नहीं है साथी प्रकाश में आने वाले कमी की मात्रा भी अधिक है एक बार प्रकाश 15 प्रतिशत तक कम हुआ था तो एक बार 22 प्रतिशत तक इसका मतलब है कि इस बार हमने कोई ग्रह नहीं खोजा है क्योंकि जुपिटर से बड़ी आकार का ग्रह संभव नहीं है अगर उस ग्रह का द्रब्यमान अधिक है तो भी आकार वही रहेगा केवल घनत तो बढ़ेगा इसका मतलब यह हुआ कि स्तारी की प्रकास को जो रोक रहा है वो बहुत ही विशाल है और हो सकता है कि स्तारी की लगभग आधे आकार का हो अब आप सोच रहे होंगे कि जुपिटर से बड़ा ग्रह क्यों नहीं हो सकता क्या इसका कोई नियम है तो चलिए इसके बारे में भी जान लेते हैं किसी ग्रह का आकार उसके गुरत्वा कशर पर निर्भर करता है गुरत्वा कशर किसी भी पिंड के आकार को कम करने का प और वो ग्रह न रहकर एक तारा बन जाएगा। इसके अलावा इस तारे के प्रकाश में हर बीस्वे दिन के बाद कुछ हपतों के लिए प्रकाश में कमी होती है और कुछ समय बाद गाय हो जाती है। 22 प्रतिशत की कमी नहीं ला सकते। ये कमी की मात्रा अधिक नहीं बहुत ज्यादा है। इस मामली में यही मान कर चलना चाहिए कि इन सब के पीछे कोई एक अकेला कारण ही जिम्मिदार है। व्यज्यानकों का कहना है कि इस बैवार के पीछे धूमकेतूं का जुंड नहीं हो सकता। धूमकेतूं के जुंड से थोड़ी समय के लिए प्रकाश में आने वाली कमी को माना जा सकता है। लेकिन लम्मी समय में आने वाली कमी को नहीं। धूमकेतूं से होने वाली प्रकाश की कमी के लिए उनका बड़ी संख्या में होना चाहिए। और उनका विशाल आकार होना चाहिए। साथ ही उनके बीच टकराप से मलवे का निर्मार भी होना चाहिए। दूमकेत्यों से ये सब संभव नहीं है इसलिए इस संभवना में दम नहीं है एक अन्य संभवना के अनुसार ये प्रभाव किसी एलियन सब्यता के द्वारा निर्मित हो सकता है इसकी संभवना वैसे तो बहुत कम है लेकिन असंभव नहीं और ये संभवना हमारे निर्क्ष का प्रयोग कर सकते हैं इस तारी की प्रकाश में आने वाली ये कमी उस तारी की सामने से उस विशालकाई धाचे के गुजरने से पैदा हो सकती है इस तरह की सौर पैनलों के विशालकाई धाचे को डायसन गोला कहा जाता है अब आप सोच रही होंगे कि आखरी ये डायसन गो की खोज में लगे हुए हैं लेकिन कुछ समय पहले भहुत एक विज्ञानी फ्रीमन डाइसन ने उर्जा की आपूर्ती के लिए एक नई अवधार्णा दी थी उनके अनुसार अगर हम सूरी के चारों ओर और और्विट में कई किलोमीटर बड़े सौर पैनल बनाकर डाल दें क्योंकि हमारी सब्यता इतनी विक्सित नहीं है लेकिन कोई विक्सित सब्यता ऐसा जरूर कर सकती है इसी अवधार्णा को डाइसन गोला नाम दिया गया था अगर सिंपल वे में समझें तो एक ऐसा विशालकाई गोला जो किसी दूसरी तारे को पूरी तरह से ढख ले ये अवधार्णा 1970 और 80 के दशक में चर्चा में रही थी आपको बत्या दें कि डाइसन नी कभी एक पूरे गोले को बनाने की बात नहीं की उनकी अनुसार धीर सारे सौर पैनल बनाने की बात थी जो तारे को डखें और एक विशालकाई गोले की तरह दिखें इस तारे पर एल इन सब्यता नई सौर पैनल का निर्माड कर डाइसन गोले में डालती जाएगी प्रकाश में कमी अधिक होती जाएगी और दूर की किसी निरिक्षक को ये कमी समय के साथ दिखाई देती जाएगी लेकिन इस बात में भी ज्यादा बल नहीं मिल रहा है उदहरण के लिए मान पिछली सदी में सौर पैनल का निर्माड कर डाइसन गोले में डाल रहे हैं इस तारी का व्याद सूरी से 1.6 गुना है जो हमारी सूरी से बहुत अधिक चमकीला है इस तारी के प्रकाश में 20 प्रतिशत की कमी लाने के लिए सौर पैनलों का सम्मिलित छित्रपल कम से कम 750 अर वर किलोमीटर मतलव प्रतिशत की छित्रपल का 1500 गुना इसका मतलव इस तरह की परियोजना बहुत लंबी समय तक चलेगी इसलिए एलियन सब्यता द्वारा ये संभव नहीं लग रहा लेकिन इस तारी के वेचित्र व्यवार के पीछे जो भी है वो हमने अब तक नहीं दे के लिए सुलजाने की दिशा में कुछ कदम आगे बढ़ सकेंगे लेकिन पूरी पहली सुलजा पाने की संभवना तो फिलाल बहुत दूरी है दोस्तों अगर आप टेंशन में हैं और कुछ पल के लिए उस टेंशन को खत्म करना चाते हैं तो आप हमारे एक एपिसोड दिखाई दे रहा है तो उसे देखना मत भूलिएगा आज के लिए बस इतना ही अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक और शेयर करें साथ इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें नमस्कार दोस्तों